एक पीडीएफ तैयार करी है मैंने आप लोगों के लिए चैप्टर फोर की, और उसमें मैंने कंडीशनल्स के बारे में सब कुछ लिख डाला है और सिर्फ उतना ही लिखा है जितना आप लोगों को ज़रूरी है सीखना रिवीजन के लिए, क्योंकि वीडियो में हम प्रैक्टिस वगैरह तो काफ़ी करेंगे। इंटेलिजे आइडिया भी चालू है मेरा। मैं यहाँ पर जल्दी से एक फ़ाइल बनाऊंगा, कंडीशनल से बात करने से पहले ही मैं फ़ाइल बनाऊंगा। ज़रा वीडियो नंबर देख लेता हूँ कौन सा चल रहा है अभी। तो हमारा वीडियो नंबर अभी सोलह है, तो मैं सोलह के नाम से फ़ाइल बनाऊँगा। यहाँ पर सारी फाइल्स मैं यहाँ पर रख रहा हूँ ताकि आप लोगों को देने में आसानी हो। C W H underscore sixteen और यहाँ पर मैं लिखूंगा अंडरस्कोर कंडीशनल्स, ठीक है, इस नाम से क्लास बन जाएगी और यहाँ पर एक मेन मेथड बना लूँगा। अब बताता हूँ क्या होते हैं कंडीशनल्स। तो देखो, कभी भी आपको प्रोग्राम से डिसीजन दिलवाना हो, क्या बात हुआ इस मतलब का, अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ डिसीजन लो कि आप इस कॉलेज में एडमिशन लोगे या इस कॉलेज में एडमिशन लोगे, या मैं बोलता हूँ आप डिसीजन लो कि आप पाइथन पहले सीखोगे या फिर सी पहले सीखोगे या Java as your first programming language सीखोगे, तो ये एक डिसीजन है, ये कुछ डिसीजन है। अगर मैं आप लोगों से बोलता हूँ चलो यार बाहर खाने चलते हैं, आज संडे का दिन है, तो आपको एक डिसीजन लेना पड़ेगा कि आप कहाँ पर जाना चाहते हैं। तो ये सारे डिसीजंस जो हैं आप मैनुअली लेते हैं एज अ ह्यूमन। उसी तरह प्रोग्राम भी कंडीशनल्स के सहायता से डिसीजंस को ले सकता है। तो यहाँ पर देखो मैंने बड़े मज़ेदार कहानी की तरह लिखा है, sometimes you want to watch comedy videos on YouTube if the day is Sunday. कभी संडे का दिन है तो आप कॉमेडी वीडियोस देखते हो, कहते हो यार पढ़ाई वढ़ाई काफ़ी हो गई, चलो थोड़ी कॉमेडी देख लेते हैं, कॉमेडी लगा लेते हैं। Sometimes you want to order junk food if it is our friend's birthday in the hostel. अब यार फ्रेंड का बर्थडे है तो आप कहते हो यार आज दोस्त का बर्थडे है, चलो बाहर से जंक फूड मंगा लेते हैं, चल जाता है कभी कभी। You might want to buy an umbrella if it's raining and you have the money. अगर पैसे हैं जेब में और बाहर हो रही है बारिश तो छाता क्यों नहीं खरीदें, छाता खरीदेंगे। लेकिन यार अगर जेब में पैसे ही नहीं है, पैसे आप बचा रहे हैं, बजट में चल रहे हैं, तो यार आप ऐसे भी काम चला लेते हो। कभी कभी रुमाल वगैरह से कहते हो चलो छोड़ो यार कभी कभी बारिश होती है। तो ये सारे डिसीजंस हैं जो कि आप लेते हो। You order the meal if aloo और your favourite bhindi is listed on the menu. आलू सस्ता होता है, भिंडी टेस्टी होती है, तो इन दोनों में से कोई चीज़ है तो आप कहोगे चलो ठीक है यार ऑर्डर कर देते हैं खाना, बजट में हो जाएगा, ठीक है। सो इस तरह से आप लोग डिसीजन लेते हैं अपनी डेली लाइफ में। ये सारे डिसीजंस जो आप ले रहे हो ये तब आप लोग करते हो काम, एक्शन तब लेते हो जब एक कंडीशन मेट होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर संडे है तो कॉमेडी वीडियोस देख रहे हो, अगर बर्थडे है दोस्त का तो जंक फूड खा रहे हो। सिमिलरली जावा के अंदर भी इस तरह से इंस्ट्रक्शंस को जब एक कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हो तब एग्जीक्यूट किया जा सकता है, और इसी को कहते हैं कंडीशनल्स। बहुत ही सिंपल सा सिंटैक्स है और ये कॉन्सेप्ट ओवरऑल बहुत सिंपल है। ऑपरेटर्स, प्रेसिडेंस, ये सब चीज़ें हमने देख ली हैं, वहाँ पर थोड़ा दिमाग आपका लगा था, लेकिन मैं आपको एश्योरिटी दे सकता हूँ कि इसमें आप अगर आपकी जावा पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है तो दिमाग बहुत कम लगेगा, और अगर आपको पहले से कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है तो इसमें बिल्कुल भी आपका दिमाग नहीं लगेगा। तो चलते हैं यहाँ पर जल्दी से एक इंटीजर वेरिएबल बनाते हैं। तो मान लो int a is equal to six है और ये किसी की एज है, मान लो उसने कहा ए के अंदर मैं अपनी एज लिख रहा हूँ। मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि अगर उसकी एज ग्रेटर देन 18 है तब वो ड्राइव कर सकता है, वरना वो ड्राइव नहीं कर सकता। तो मैं कहूँगा अगर एज इज़ ग्रेटर देन 18, इसका नाम एज ही रख देता हूँ मैं वेरिएबल का, तो क्या करो, तो प्रिंट कर दो yes boy you can drive, ठीक है। वरना क्या करो, एल्स प्रिंट करो नो बॉय नॉट येट, ठीक है, और no boy you can not drive yet, ठीक है, you can not drive yet. तो इस तरह से मैंने लिख दिया, और एज इज ग्रेटर देन 18, और उसके बाद else no boy you can not drive yet, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हो। और मैं यहाँ पर आप लोगों को इसको रन करके बताता हूँ, राइट क्लिक करके रन करना। और मैंने ये बात कई बार बताई है कि राइट क्लिक करके ही रन करना, क्योंकि अगर आप ये दबाते हो तो यहाँ पर देखो 16 कंडीशनल्स अभी आ गया है, नहीं तो इससे पहले यहाँ पर 15 का कोई प्रोग्राम था वो चल जाता। तो राइट क्लिक करके किया करो रन पहली बार में, तो तभी आप इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर पाओगे। तो ये देखो no boy you can not drive yet, ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इफ़ के अंदर जो कंडीशन थी, ये जो कंडीशन मैंने डाली इफ़ के अंदर, ये ट्रू में इवेल्युएट नहीं हुई। Age was not greater than 18, less than 18 था, तो ये फॉल्स हो गया। तो अगर इफ़ के अंदर की चीज़ फॉल्स हो जाती है तो वो एल्स के अंदर जाता है, वरना इफ़ के अंदर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं एज को 26 कर दूँ और रन करूँ तो ये देखो एग्जीक्यूट हो गया, yes boy you can drive. अगर मैं एज को 36 कर दूँ तब भी ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। And you got the point यार कि अगर 18 से ज़्यादा है तो एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर मैं 18 कर दूँ तो एग्जीक्यूट होगा क्या? नहीं होगा, क्योंकि age is not greater than 18। Greater than equal to होता तो हाँ हो जाता एग्जीक्यूट, ग्रेटर देन नहीं है 18, 18 है, ग्रेटर देन 18 नहीं है, इसलिए यहाँ पर नो आ जाएगा अभी, no boy you can not drive yet. तो ये हमारे If-else Conditionals हैं, इनका सिंटेक्स मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अब डिसीजन मेकिंग इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं Java में दो तरह के होते हैं, एक तो If-else स्टेटमेंट है, एक स्विच स्टेटमेंट है। दोनों ही काफ़ी काम के होते हैं, If-else स्टेटमेंट्स भी काम के होते हैं, स्विच भी काम के होते हैं, ठीक है। स्विच का एक थोड़ा सा अलग से यूज़ होता है, जो कि मैं अभी आपको थोड़ी देर में बात करूंगा स्विच के बारे में। अभी मैं If-else के बारे में आपको बता रहा हूँ। अगर कोई सी या सी प्लस प्लस से आ रहा है तो मैंने मेंशन कर दिया कि सिंटेक्स जो है सी, सी प्लस प्लस और JavaScript की तरह दिखाई देता है इसका, और कुछ ऐसा होता है। If कंडीशन डाल दो, जो भी कंडीशन चेक करवाना चाहते हो वो डाल दो, और वो स्टेटमेंट्स डाल दो जो कि आप चाहते हो रन हो अगर कंडीशन ट्रू है तो, वरना क्या करो, else statements if condition false. आप अगर कोई ऐसा स्टेटमेंट है वो रन करना चाहते हो, अगर अगर कंडीशन आपकी, अ, फॉल्स है तो कौन से स्टेटमेंट्स आप रन करोगे वो एल्स के अंदर डाल दो। क्या एल्स ज़रूरी है, क्या एल्स ऑप्शनल है या ज़रूरी है? एल्स ऑप्शनल है, और इसकी पुष्टि आप इसको कमेंट आउट करके कर सकते हो, एरर नहीं आएगा। अगर एज ग्रेटर देन 18 है तब ये प्रिंट होगा, वरना कुछ नहीं होगा अगर एल्स नहीं डाला तो। तो ऐसा नहीं है कि एल्स डालोगे आप तभी कुछ होगा। तो देखो 28 में इसको कर दूंगा तो Yes boy you can drive twenty कर दूंगा तब भी yes boy you can drive आएगा। तो सिर्फ एक अकेला इफ़ भी चलता है प्रोग्राम में, ठीक है। और ये रूल जो है C, C plus plus, JavaScript, Python में भी होता है, ठीक है। सिर्फ एक अकेला इफ़ भी चलता है, ठीक है। तो ये सिर्फ जावा स्पेसिफिक नहीं है। और ये सारे कॉन्सेप्ट जो हैं, ये मैं इनको एक जेनेरिक प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स बोलता हूँ, मैं इनको आ, कभी भी जावा नहीं बोलूँगा। मैं इसको अभी जो बता रहा हूँ वो जावा नहीं है बेसिकली, वो सिंपल कॉन्सेप्ट्स जो हैं प्रोग्रामिंग के सब जगह लागू होते हैं। If-else आपको ऑलमोस्ट सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में मिलेंगे और loops, most of the loops आपको सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में मिलेंगे, हालांकि थोड़े बहुत डिफरेंट होते हैं लूप्स के इर्द गिर्द। अगर ये बात करें हम तो यहाँ पर कोड एग्जांपल ले लेते हैं। तो देखो मैंने सेम एग्जांपल लिया है, मैंने कहा यार एज अगर A is equal to twenty nine है, ग्रेटर देन एटीन है तो ये प्रिंट होगा, वरना ये नहीं होगा। देखो note that the else block is optional, ये बात भी लिख दी है। थोड़ा सा मैं एक कदम पीछे जाना चाहूँगा और रिलेशनल ऑपरेटर्स की बात करना चाहूँगा। अब रिलेशनल ऑपरेटर्स हमने पढ़े हैं, लेकिन हो सकता है आपको याद ना हो, आप इनको रिलेशनल ऑपरेटर्स के नाम से ना पहचानते हो। मैं आपको बताता हूँ, ये रिलेशनल ऑपरेटर्स हैं greater than, equal to, double equal to, और ये सारे ऑपरेटर्स रिलेशनल ऑपरेटर्स कहलाते हैं। और ये आ, हम यूज़ करते हैं, कब यूज़ करते हैं हम इनको इस्तेमाल करते हैं, कभी भी हमको कोई वेरिएबल टेस्ट करना है या हमको कोई कंडीशन देखना है ट्रू में वैल्यूएट हो रही है या फॉल्स में वैल्यूएट हो रही है, ये सारी चीज़ें देखना है तो हम रिलेशनल ऑपरेटर्स का यूज़ करते हैं। ग्रेटर देन एक रिलेशनल ऑपरेटर है, डबल इक्वल टू एक रिलेशनल ऑपरेटर ही है, ग्रेटर देन भी एक रिलेशनल ऑपरेटर है, नॉट इक्वल्स टू भी एक रिलेशनल ऑपरेटर है। तो अगर मैं यहाँ पर इसको नॉट इक्वल्स टू कर दूँ, age is not equals to eighteen कर दूँ अगर, तो ये तब तक सच रहेगा जब तक एज एटीन ना हो जाए। यानी कि अगर मैं अभी यहाँ पर एज टू भी डाल दूँ तब भी यहाँ पर ये इस तरह से दिखाएगा, ये देखो yes boy you can drive. अगर मैं एटीन डाल दूँ तब क्या होगा, ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। क्या age is not equal to eighteen? नहीं, एज तो एटीन है, कंडीशन क्या कह रही है, एज एटीन के बराबर नहीं है। तो अगर कंडीशन ये कह रही है कि आपकी एज एटीन के बराबर नहीं है तब आप इसको प्रिंट करोगे। तो मैं इसको रन करूंगा अभी, तो यहाँ पर देखो ये नहीं हुआ प्रिंट। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ये कंडीशन फॉल्स थी। तो ये कंडीशन आपकी ओवरऑल अगर इवैल्यूएट हो रही है ट्रू में तो आप लोग बोलेंगे यहाँ पर कि हाँ भाई यू कैन ड्राइव, वरना अगर ये ट्रू में इवैल्यूएट नहीं हो रही है आपकी कंडीशन तो इफ़ के अंदर ये नहीं जाएगा और एल्स होगा तो उसके अंदर जाएगा, और एल्स अगर है ही नहीं तब ये सीधा आगे बढ़ जाएगा। इफ़ के अंदर की चीज़ तभी एग्जीक्यूट होती है जब कंडीशन ट्रू हो, और अगर एल्स है तो वो एग्जीक्यूट होगा अगर इफ़ नहीं हुआ, और इफ़ और एल्स में से दोनों दोनों में से एक ही चीज़ एग्जीक्यूट होती है। तो अभी मैं इसको रन करूँ तो एल्स वाला एग्जीक्यूट होगा। यहाँ पर देखो no boy you can not drive yet लिख कर आ रहा है क्योंकि age actually is equal to eighteen, but यहाँ पर कंडीशन करिए age is not equal to eighteen, तो ये वाली चीज़ ट्रू है, तो ये चीज़ एग्जीक्यूट हो जाएगी। I hope you got the point और आप समझ गए यहाँ पर If-else के बारे में और रिलेशन ऑपरेटर्स के बारे में। अब एक बात यहाँ पर करना चाहूँगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि गलती बहुत कॉमन है, बहुत सारे लोग करते हैं इस गलती को, और मैं यहाँ पर इसको पॉइंट आउट करना चाहूँगा गलती को। वो गलती ये है कि जो रिलेशनल ऑपरेटर्स हैं अगर आप असाइनमेंट करना चाहते हो और इक्वालिटी चेक करना चाहते हो उनमें, तो दो अलग अलग ऑपरेटर्स हैं उसके। अगर आप इक्वालिटी चेक करना चाहते हो तो आप डबल इक्वल टू यूज़ करोगे, लेकिन अगर आप असाइनमेंट करना चाहते हो तो आप इक्वल टू यूज़ करोगे। फॉर एग्जाम्पल, जब मैं कहता हूँ int age is equal to 18, तो इक्वल टू एक रिलेशनल ऑपरेटर नहीं है, इसको इक्वल टू ना ही बोलो, आप असाइन बोलो इसको। हम ये नहीं बोलेंगे int age equal to 18, हम बोलेंगे int age assign 18, int age assign 18, कि एज के अंदर हम 18 वैल्यू असाइन कर रहे हैं। और अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया if age equal to 18, ऐसे लिख दिया, तो ये एक एरर होगा जावा के अंदर। लेकिन कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जैसे सी, उनमें ये एरर नहीं होता है, तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। यहाँ पे तो आपको एरर मिलेगा क्योंकि आपने सिर्फ सिंगल इक्वल टू लगाया है, और यहाँ पर क्या एरर आएगा, अगर मैं एरर को पढ़ूँ तो ये कह रहा है कि आपको बूलियन टाइप डालना है इफ़ के अंदर, आपने इंट डाल दिया तो ये तो गलत बात है, तो आप यहाँ पर इंट नहीं डाल सकते, ठीक है। तो इसीलिए आप डबल इक्वल टू लगाओगे तब उस बात का मतलब होगा कि अगर एज 18 के बराबर है तो ऐसा करो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको रन करूँ तो ये age equal to equal to 18 जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा, yes boy you can drive. इसका मतलब ये है कि अगर एज 18 के बराबर है, लेकिन अगर मैं एज इक्वल टू 18 लिख दूँ तो ये जो स्टेटमेंट है ये एज के अंदर 18 वैल्यू असाइन करता है, जिस तरह मैंने यहाँ पर किया, और इसका इफ़ के अंदर कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैं age equal to equal to 18 लिखूंगा जो कि वैलिड है। एंड आप समझ गए होंगे कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, काफ़ी है इतना बताना। मैंने लिख भी दिया है नोट में कि equal to is used for assignment while double equal to is used for equality check. Double equal to equality check के लिए इस्तेमाल होता है। Condition can either be true या फॉल्स। जो आप इफ़ के अंदर डालोगे वो ओवरऑल ट्रू भी हो सकता है और ओवरऑल वो फॉल्स भी हो सकता है, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये बात पता होनी चाहिए कि जो आपका इफ़ के अंदर है ये चीज़ ओवरऑल ट्रू या फॉल्स में वैल्यूड होनी चाहिए। आप एक बूलियन वेरिएबल बना के भी ऐसे कर सकते हो कि बूलियन कंडीशन और इज इक्वल टू, आप ऐसे कर सकते हो age equals to equals to 18, और अगर आपकी ये जो कंडीशन है वो ट्रू होगी फिर आप ऐसे कर सकते हो इफ़ कॉन्ड, अगर कंडीशन ट्रू होगी तो ये एग्जीक्यूट होगा वरना ये एग्जीक्यूट होगा। रन करके देखते हैं इसको भी, और यहाँ पर देखो yes boy you can drive क्योंकि 18 है। अगर मैं इसको 19 कर दूँ तो आप देखो यहाँ पर no boy you can not drive. तो ये कंडीशन अगर ट्रू है तो ये इस इफ़ के अंदर जाएगा वरना ये एल्स के अंदर जाएगा। तो आप ऐसे भी कर सकते हो। तो मैंने आपको कई तरीके बता दिए If-else Conditionals के अराउंड। ये कोड मैं डाल दूंगा साइट पे और लिंक आपको दे दूंगा, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। लेकिन आप लोग इस प्लेलिस्ट को एक्सेस ज़रूर कर लेना, इस प्लेलिस्ट को बुकमार्क करके रख लेना, सेव कर लेना यहाँ क्लिक करके। उससे क्या होगा कि आपके पास पूरे कोर्स की प्लेलिस्ट आ जाएगी। प्लेलिस्ट एक्सेस करना बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग कोर्स अच्छे से करना चाहते हो तो, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप वीडियोस यहीं पर है सारे।
आपको चैनल पर भी मिल जाएंगे वीडियोस, लेकिन ढूंढना मुश्किल हो जाता है, इसलिए मैं कहता हूँ आपसे प्लेलिस्ट एक्सेस कर लो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर आप लोग कोई वीडियो लगता है कि इनमें मेहनत लगी है और आपके काम ये चीज़ें आने वाली हैं, ये जो हैंड रिटन नोट्स हैं मैंने अपने हाथों से आप लोगों के लिए लिखे हैं, अगर आपको लगता है कि आपको इससे काफ़ी हेल्प मिल रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, क्योंकि बहुत कम इस वीडियो को लाइक्स मिल रहे हैं नीचे वाले जो वीडियोज़ है जावा प्लेलिस्ट में, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा स्पेशली आप लोगों से कि इस वीडियो को लाइक कर दो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.